हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam यानी TEE पर। दोस्तों हम बात करेंगे इस वीडियो में आपकी बीएड प्रेस परीक्षा कब हो सकती है और जो है इसकी क्या करेक्शन डेट रहेगी आपके फॉर्म की, अगर आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गई है। इससे पहले यहाँ पर आपको बता दें आपकी प्रेस परीक्षा के लिए डेली यहाँ पर लाइव क्लास चल रही है, जो कि सुबह दस बजे आपकी लाइव क्लास चलती है सामान्य ज्ञान की, शाम को चार बजे कला वर्ग या स्टैटिक जीके की। इसके साथ ही आपका शाम को सवा सात बजे रीजनिंग या विज्ञान वर्ग के एंड शाम को रात के आठ बजे आपकी चलती है हिंदी क्लास, ठीक है। तो सारी क्लास को आप रेगुलरली ज्वाइन करते रहिए, बिल्कुल कंप्लीटली फ्री क्लासेस हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। डेली इन क्लास को अटेंड करिए, अपनी तैयारी को और बेहतरीन बनाते रहिएगा। इससे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर पिछले बारह वर्षों के संपूर्ण पेपर आपको संपूर्ण व्याख्या सहित हल पेपर आपको दिए जा रहे हैं। इन पेपर्स को कई लोग ले चुके हैं और पिछले दो तीन वर्षों में इनको लगाकर जो काफ़ी हेल्प मिली है जिन लोगों ने लिए हैं। तो आप लोग पेपर्स लीजिएगा, प्रीवियस ईयर पेपर्स, इसमें आपको जो है कंप्लीटली एक एक क्वेश्चन सारे डिटेल आपको सोल्यूशन मिलेगा। इसके साथ यहाँ पर आपको पाँच Model Papers भी आपको फ्री दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो इनकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। कला वर्ग और विज्ञान वर्ग दोनों के लिए यहाँ पर उपलब्ध है मात्र सिक्सटी नाइन रुपीज़ में। और अगर आप डायरेक्टली इसको परचेस करना चाहते हो तो आप इस बार कोड को स्कैन करके जो है यहाँ पर पेमेंट करके आप जो है स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर भेजकर आप डायरेक्टली भी ले सकते हैं इस ई बुक को, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देगी, वहाँ पर भी आप लिंक पर पेमेंट करके वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसको लीजिएगा और अपनी जो है बेहतरीन प्रिपरेशन स्टार्ट करिएगा। तो अभी आपके बीएड प्रेस परीक्षा के फॉर्म भरे जा रहे हैं, जिनकी आपकी अंतिम तिथि है आपका कितनी, दस अप्रैल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और पाँच अप्रैल तक आप लोग बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के भर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग पाँच अप्रैल तक हर हर हाल में अपने फॉर्म को फिल कर लीजिए, कोई भी आपसे अतिरिक्त शुल्क नहीं जाएगा। बाकी छः अप्रैल से लेकर आप लोग, मैं इसको अलग बता देता हूँ, देखिए डिटेल में आपको ध्यान से समझिएगा। पाँच अप्रैल तक आपकी अंतिम तिथि है, ठीक है, बिना किसी अतिरिक्त फीस शुल्क के। और छः से दस अप्रैल तक आप लोग अपने फॉर्म को जो है फिल कर पाएंगे अतिरिक्त शुल्क के साथ, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर आपका जो करेक्शन डेट है, मतलब फॉर्म में आपको जो करेक्शन करना रहेगा वह करेक्शन डेट आपकी कब आएगी, तो करेक्शन डेट हमेशा जब भी आपके फॉर्म की अंतिम तिथि होती है उसके चार दिन बाद आपके जो चार उसके आगे अगले चार दिनों तक आपके जो करेक्शन फॉर्म चलते हैं, यानी कि आप ग्यारह से पंद्रह तक जो है अपने चौदह तक कर पाएंगे, ठीक, ग्यारह बारह तेरह चौदह, चार दिनों तक आप लोग जो उसको करेक्शन कर पाएंगे अपने फॉर्म में। क्या क्या करेक्शन कर पाएंगे, तो यहाँ पर चार ही चीज़ों आप करेक्शन कर पाते हैं। सबसे पहले अपना आपका जो विषय वर्ग होता है उसको हम आगे बताएंगे। अब यहाँ पर अगर हम आपके एग्जाम डेट की बात करें तो देखिए यहाँ पर अभी तो आपका तेरह अप्रैल ही उसमें लिखा गया एडमिट कार्ड, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पिछले दो तीन सालों में हमने देखा है कि जब भी आपका जो अंतिम तिथि होती है, जैसे कि दस अप्रैल हो गई है, तो इसके बाद इन्हें परीक्षा कराने के लिए कम से कम चालीस से पैंतालीस दिन का समय चाहिए होता है, ठीक है। फिर भी अगर हम कम कम भी मान के चलेंगे तब भी यहाँ पर आपका जो है करीब इनको तीस दिन तो लग ही जाएंगे, ठीक है। अगर तीस दिन की हम बात करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, आपका जो है यहाँ पर दस से पंद्रह मई आपका हो जाएगा। तो आपकी एग्जाम जो डेट तिथि है आपका लगभग दस से पंद्रह मई रहने वाली, इसके बाद ही आपका एग्जाम होगा, इससे पहले एग्जाम होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें होती हैं, एग्जाम सेंटर वगैरह किए जाते हैं, ठीक है, निरीक्षण होता है उनका, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। दस से पंद्रह मई आप मानकर चलिएगा, हमने पहले भी आपको बताया दस से पंद्रह मई से पहले नहीं होगा।
इससे बाद ही आपका एग्जाम हो सकेगा। ये चीज़ें हम किस आधार पे बोल रहे हैं, जो कि आपका पिछले दो तीन वर्षों में परीक्षा हुई है, उस आधार पे आपको सारी चीज़ें बोल रहे हैं। आप खुद भी देख सकते हैं, पिछले साल की प्ले लिस्ट है, वहाँ पर कब उनके एडमिट कार्ड आए थे, कब लास्ट डेट थी, पूरा हम आपको विस्तार से बताते हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप कब आपके फॉर्म भरे आते हैं, कैसे तैयारी करनी, तैयारी भी कराते हैं और पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया, स्कॉलरशिप प्रक्रिया, सब कुछ यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप बताया जाता है। तो पिछले साल की भी आप पूरी प्रक्रिया देख सकते हैं, उसी से आप अंदाज आइडिया लगा सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी परीक्षा दस से पंद्रह मई पे होगी, इससे पहले नहीं होगी, इसके बाद हो सकती है, पहले इससे होने के चांसेस बहुत कम है। करेक्शन क्या क्या हो सकता है, करेक्शन आपका विषय वर्ग का, इन्होंने देखिए यहाँ पर कॉमा लगाना भूल गए हैं, ये विषय वर्ग आपका एक ही है, ठीक है। तो आर्ट साइंस अगर आपका गलत हो गया तो जो भी ग्रुप है वो आप चेंज कर सकते हैं। बाकी लिंग में फेल मेल फीमेल जो भी आपका गलत हो गया वो आप कर सकते हैं। भारांश में वेटेज में आप चेंज कर सकते हैं और परीक्षा केंद्र में सिर्फ चार ही चीज़ों आप करेक्शन कर पाएंगे, बाकी चीज़ों में करेक्शन नहीं कर पाएंगे। बाकी आपको घबराना नहीं है, आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा नहीं होगा इस बारे में ऑलरेडी दो तीन वीडियोज़ बना बता चुके हैं, तो आप प्लीज़ उन वीडियोज़ को देखिए, उनसे आपका आइडिया लग जाएगा। बाकी परेशान होने की जरूरत नहीं, हम आपके साथ हैं आपके पूरी बीएड के दो साल के सफ़र में। और आप लोग इन पेपर्स को लेकर आज से अपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। सारी क्लास को जो है रेगुलरली आप अटेंड करते रहिए। Telegram ग्रुप पर भी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो भी अपडेट होता है वो आपका डेली मिलता रहता है। इसी के साथ आप सभी साथियों को बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।